actress poonam pandey एक बार फिर से अपनी शादीशुदा लाइफ में लड़ाई झगड़े की वजह से चर्चा में आ गई हैं। एक्ट्रेस ने अपने पति सैम बॉम्बे को गिरफ्तार करवा दिया है। पूनम पांडे ने अपने पति सैम पर मारपीट का आरोप भी लगाया है। ऐसे में मुंबई पुलिस ने सैम को बीते सोमवार को गिरफ्तार किया और अदालत ने उसे तीन दिन की हिरासत में भेज दिया है। पूनम पांडे की शिकायत के मुताबिक पूनम की सैम से उनकी पहली पत्नी अलवीरा को लेकर बहस हो गई थी। इस दौरान सैम को गुस्सा आ गया और उन्होंने पूनम के साथ मारपीट करनी शुरू कर दी। इस दौरान गुस्से में सैम ने पूनम के बाल पकड़कर उन्हें खींचा और उनका सिर दीवार से दे मारा। यही नहीं, सैम ने पूनम के चेहरे पर भी घूंसे मारे। सैम द्वारा की गई मारपीट में पूनम पांडे की आंख के पास और चेहरे पर गंभीर चोट आई है, जिससे अभिनेत्री को देखने में भी दिक्कत हो रही है। पुलिस के मुताबिक पूनम अस्पताल में एडमिट है। वहीं अब बांद्रा पुलिस इस मामले की और अधिक जांच कर रही है। आखिर शादी के तुरंत बाद दोनों के बीच क्यों आई दरार? पूनम पांडे ने अपने बॉयफ्रेंड सैम बॉम्बे संग लिव इन रिलेशनशिप में रहने के बाद गुपचुप शादी रचाई थी। दोनों बीते साल 10 दिसंबर को शादी के बंधन में बंधे थे। इसके बाद दोनों गोवा गए थे, लेकिन यहां पर भी पूनम और सैम के बीच खूब झगड़ा देखने को मिला था। अभिनेत्री पूनम पांडे ने गोवा में अपने पति के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी। इस घटना ने हर किसी को चौंका कर रख दिया था, क्योंकि महज शादी के 12 दिन बाद ही दोनों के बीच दरार की खबरें आने लगी थी। इस दौरान पूनम पांडे ने अपने पति सैम बॉम्बे के खिलाफ छेड़छाड़, धमकी, मारपीट का आरोप लगाया था। इस दौरान भी पुलिस ने सैम को गिरफ्तार कर लिया था। हालांकि सैम कुछ समय बाद जमानत मिल गई थी।